आज चलिए मैं आप सबको दिखाता हूँ ये इलेक्ट्रिकल्स जो wiring आप सब करते हैं वो टूल्स हो गया, जो हम ये सभी टूल्स लेकर electrical wiring का काम करते हैं, ठीक है। तो चलिए हम सबको जानकारी देते हैं एक बाय एक करके। तो ये हो गया देखिए कटर, जो हम काम करने जाते हैं रिपेयरिंग करने या wiring करने, तो ये सभी औजार लेके जाते हैं। तो चलिए आपको बताते हैं कटर को कैसे यूज किया जाता है, ठीक है, जो वायर कटर होता है, ठीक है। और तो आपको हम दिखाते हैं, देखिए ये वायर हो गया और इस वायर को हम देखिए किस तरीक़ा से इसको आप काट सकते हैं वायर को या छील सकते हैं, ठीक है। तो आप इससे देखिए कैसे कट गया बारीकी से, ठीक है। आप इससे वायर को छील भी सकते हैं, ठीक है। देखिए कैसे छीला जाता है, चलिए दिखा देते हैं। और आप वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिए तो ज़रूर सीख पाएंगे। देखिए कैसे छीला जाता है, ठीक है, कटिंग कैसे किया जाता है, कैसे wiring में आप वायर को छील सकते हैं, सभी आप शुरू से अंत तक रहिए तो सीख जाएंगे, ठीक है। तो चलिए आप हम एक वायर छील के दिखा देते हैं, देखिए कैसे छीला जाता है। अभी हम इस टूल से काम करते करते थोड़ा इसका जो धार तेज़ होता है वो थोड़ा कम हो गया है, ठीक है। तो अब चलिए दूसरा हम दिखा देते हैं। ये हो गया टी रिंच, जो आठ नंबर का नट होता है ना, उसको खोलने के लिए मैं यूज करता हूँ और इससे बहुत काम आसान हो जाता है। और ये मोटर में ज़्यादा यूज होता है, ठीक है। मोटर में जो आठ नंबर रिंच, आठ नंबर का नट होता है उसमें काम ज़्यादा आता है, ठीक है। यूजफुल, बहुत यूजफुल होता है मोटर के लिए, ठीक है। जो आठ नंबर नट का ओपन करता है, ठीक है। और उसके बाद ये हो गया wire striper, जो wire striper है ना, ये electrical wiring में वायर को छील डालता है, जो वायर ट्विस्टेड करता है, ठीक है। और इससे आप इसको आप साइज कम बेसी कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद आप इसको छील भी सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद चलिए ये टपरिया का हो गया, जो सबसे ओरिजिनल कंपनी होता है, ठीक है। और चलिए इसको हम कैसे यूज किया जाता है wiring में, देखिए कैसे वायर छीला जाता है, ट्विस्टेड किया जाता है। देखिए ये छिला गया, ठीक है। देखिए कितना आसानी से इसको आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें काटने वाला वो भी होता है, ठीक है। देखिए नीचे काटने वाला है, ठीक है। और उधर आगे से छील सकते हैं, आगे से छीलने वाला है और नीचे में काटने वाला है। तो इसमें दो तरीका से यूज कर सकते हैं, काटने के लिए भी वायर को और छीलने के लिए भी। जो साइज, जितना साइज का आपका छीलना है उस हिसाब से इससे वायर ट्विस्टेड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये wiring में एकदम यूजफुल टूल्स है, ठीक है। तो चलिए अब ये बताते हैं, ये कटर हो गया जो ये मेड इन जर्मनी का है, ठीक है, और बहुत ये हैवी स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। तो ये भी बहुत wiring में हमको काम आता है। जो मैं इससे जो मोटा मोटा वायर होता है, तार होता है, उसको मैं इससे कटिंग करता हूँ और छीलने में यूज भी करता हूँ, ठीक है। तो आपको दोनों काम में यूज कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद आप चलिए दिखा देते हैं कैसे काटा जाता है, कैसे छिला जाता है। देखिए इस वीडियो में आप बने रहिए, ज़रूर सीख पाएंगे। इसको आप छील के देखिए, देखिए छील के, ठीक, देखिए कितने कितना आसानी से छिला गया है। टूल्स का काम होता है काम का आसान करना, ठीक है, जो काम को सिंपल कर देता है, आसान, ठीक है। तो इससे आप काट सकते हैं वायर को, मोटा मोटा छिल भी सकते हैं, ठीक है। जो कितना भी मोटा वायर है तो wiring में वो उसको आप कटिंग कर सकते हैं, ठीक है। ये कटर हो गया, ठीक है। चलिए और फिर ये screw driver, ठीक है, जो इंग्लिश में screw driver, नेपाली में पेचकस, ठीक है। तो इसमें देखिए दोनों साइड प्लस माइनस दिया, ठीक है। जो इसमें ये प्लस वाला हो गया, जो इधर से माइनस वाला हो गया, देखिए। तो मुझको ये बहुत यूजफुल wiring में आता है, ठीक है। जो मैं wiring करता हूँ, रिपेयरिंग करता हूँ, कहीं पर जाता हूँ, तो मुझको ये बहुत काम में आता है, ठीक है। ये बड़ा बड़ा नोट खोल देता है, ठीक है। और उसके बाद ये देखिए, ये हो गया tester, ठीक है। जो ये tester मैं रखा हुआ था wiring के लिए और रिपेयरिंग के लिए, मैं यहीं रख के काम करता हूँ, ठीक है। तो ये हो गया tester. इसका दाम तो ज़्यादा नहीं है, चालीस पचास में आ जाता है, ठीक है। होलसेल पच्चीस तीस, ठीक है। और tester चेक कर, कर रहा था, ठीक है। तो इसमें भी दोनों साइड दिया है प्लस माइनस, ठीक है। तो चलिए आपको हम आगे भी दिखाएंगे, ठीक है। तो देखिए इसमें भी प्लस माइनस दिया है, जो आप प्लस स्क्रू भी खोल सकते हैं और माइनस स्क्रू भी खोल सकते हैं, ठीक है। तो ये दोनों tester है, ठीक है। ये ये थोड़ा हैवी वाला tester हो गया, ये नॉर्मल tester हो गया, ठीक है। तो ये tester इसमें बॉल बलता है, जलता है, ठीक है। तो एकदम wiring में या रिपेयरिंग हो गया, काम करने में लाइन में इलेक्ट्रिकल में बहुत यूजफुल होता है, ठीक है। आप इसको टेस्टिंग करने के लिए लाइन को, लाइन है सप्लाई है कि नहीं है वो चेक करने के लिए आप इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। और ये भी tester हो गया, ठीक है।
इसमें एक ही साइड माइनस जो स्क्रू आप खोल सकते हैं, ठीक है। उस tester में दोनों साइड का था, ठीक है। तो ये भी चेक करने के लिए हो गया, जो कंटिन्यूटी बताता है इलेक्ट्रिकल लाइन में वायर में है कि नहीं है, ठीक है। और ये हो गया हमारा प्लायर, मतलब इंग्लिश में प्लायर, नेपाली में चाहे हिंदी में इसको क्या बोला जाता है, पिलास, ठीक है। तो इसको भी आप ज़रूर wiring में चाहिए ही चाहिए, क्योंकि ये ये बिना काम अधूरा होगा, ठीक है। पिलास इलेक्ट्रिकल में बहुत काम आता है, ठीक है। जो इलेक्ट्रीशियन का यूजफुल मेन पर्सन ये पिलास होता है, जो इससे आप तार को छील सकते हैं, काट सकते हैं। देखिए इधर साइड में कटिंग करने वाला दिया है, देखिए कैसे आपको ये जानकारी होना चाहिए कि पिलास में साइड से कटिंग करने के लिए दिया दिया होता है, ठीक है, जो कंपनी से आया होता है। तो ये भी इलेक्ट्रिकल में काम आता है, रिपेयरिंग हो या wiring हो, ठीक है। ये हो गया एक पेचकस, जो मैं इसको बड़ा बड़ा नट खोलने के लिए यूज किया जाता हूँ, और नहीं तो कटिंग करने के लिए भी मैं किसी कोई थोड़ा हार्ड चीज़ हो गया उसको कटिंग करने के लिए यूज करता हूँ, ठीक है। तो देखिए इसका इधर hammer से मारकर कटिंग करता हूँ, ठीक है। तो ये भी हमको wiring में काम आता है, ठीक है। और <clears throat> चलिए फिर दिखा देता हूँ। ये हो गया जो इसको रेती बोला जाता है, ठीक है। जो इसको कोई चीज़ कहीं पे रिपेयरिंग में काम आता है, जैसे कोई चीज़ कहीं पर अच्छा नहीं है उसको मिलाने के लिए आप इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। जो सेफ एंड साइज करने के लिए उसको आप इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये भी बहुत यूजफुल का है। तो मैं ये भी wiring में रिपेयरिंग में काम के लिए अपने पास रखता हूँ, ठीक है। ये हो गया hammer, जो उसको हथौड़ी बोला जाता है, ठीक है, hammer हो गया। और ये भी बहुत काम आता है, जैसे किला ठोकने में हो गया, कांटी को ठोकने में हो गया, जैसे कि किसी को wiring में साफ़ करना है, ठीक है, छेनी में चोट लगाना है, ठीक है। तो ये भी बहुत काम का चीज़ होता है ठोक ठाक करने के लिए, और ये हमको wiring में बहुत यूजफुल में आता है, ठीक है। और रिपेयरिंग में भी लेके जाता हूँ। ये तो एकदम यूजफुल टूल्स है, ठीक है। और ये हो गया जो देखिए ये ये खास करके मोटर का जो लॉक होता है, सुपर सेक्शन मोटर हो या चरखी वाला हो, करप्शन हो, उसमें जो वाटर सील के आगे जो एक लॉक होता है उसको निकालने के लिए मैं यूज करता हूँ। तो ये भी हमारा अभी टूल्स जो मेरा पर्स में जो झोला होता है उसमें रह गया था, ठीक है। तो इसको भी मैं जानकारी दे देता हूँ थोड़ा, ठीक है। तो ये मोटर में खास करके यूज होता है जो लॉक को निकालने के लिए, ठीक है। और इससे आप कोई सामान को पकड़ सकते हैं, ठीक है। और ये भी main V V I useful tools हो गया, तो मैंने ये अपने से बनाया हूँ, ठीक है। एक होल्डर हो गया, एक बॉल हो गया, जो लाइन टेस्ट करने के लिए कभी पर मैं जाता हूँ, कहीं पर जाता हूँ जो इलेक्ट्रिकल रिपेयर करने के लिए, कहीं पर लाइन ठीक करने के लिए, तो मैं इसको अनिवार्य मतलब अपने साथ ही ले जाता हूँ, ठीक है। जैसे कि मैं लाइन टेस्ट करने के लिए इसको हम खास यूज करते हैं, ठीक है। देखिए अगर लाइन ठीक है, फुल लाइन अगर आएगा तो ये ठीक करने के बाद मैं इससे चेक करता हूँ कि लाइन सही हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है। तो इसमें फुल डिटेल्स बताया जाता है कि लाइन ठीक है, जल रहा है, ठीक है। तो मैं ये टूल्स को मैं बहुत इम्पोर्टेंट देता हूँ, यूजफुल में बहुत आता है मेरे को, ये बिना तो मेरे लिए अधूरा काम रहता है, ठीक है। तो मैं इसको कहीं पर भी काम करने जाता हूँ रिपेयरिंग करने के लिए, तो रिपेयरिंग में एकदम ये काम में आता है, ठीक है। ये एकदम यूजफुल टूल्स हो गया, ठीक है। तो आप सब अगर ये हमारा वीडियो अगर अच्छा लगे तो ठीक है, और मैं कोशिश करूँगा फिर इससे भी अच्छा वीडियो लाने का। दोस्तों आप सबको थैंक यू, चलते रहो।